जय हिंद प्यारे साथियों, आप सभी को स्वागत है अपने YouTube channel are के स्टडी में। दोस्तों आज के वीडियो में हम सभी करने वाले हैं 10th क्लास के मोस्ट वीवीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो कि होने वाली है सोशल साइंस की। दोस्तों इस वीडियो में दोस्तों इस वीडियो में करने वाले हम सभी इतिहास की चैप्टर 1 जिसका नाम है यूरोप में राष्ट्रवाद। तो आइए देखते हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो कि आपको डायरेक्ट एग्जाम में देखने को मिलेगी। तो दोस्तों देखिएगा आपको फर्स्ट नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ध्यान से देखना है। दोस्तों एक नंबर क्वेश्चन बोल रहा है कि इटली तथा जर्मनी वर्तमान में किस महादेश के अंतर्गत आते हैं। तो आपको याद रखना है कि इटली वर्तमान में यूरोप महादेश के अंतर्गत आती है। तो चलिए इसी तरह से देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है मेरे प्यारे साथियों, और हो सके तो वीडियो को ज़बरदस्त तरीके से अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। आपका अगला क्वेश्चन है, फ्रांस में किस शासन वंश की पुनः स्थापना वियना कांग्रेस द्वारा की गई थी। तो आपका ठीक आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बुर्बो वंश द्वारा। ठीक है दोस्तों, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं इसी तरह से बेहतरीन तरह से। और देखिएगा तीन नंबर क्वेश्चन क्या करा मेरे प्यारे साथियों, करा है कि मेजनी का संबंध किस संगठन से था। तो आपको याद रखना है, आपको याद रखना आपका सही आंसर हो जाएगा कार्बोनरी से मेजनी का संबंध था। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी जो कि ठीक आंसर है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन नंबर 4 जो कि एग्जाम की दृष्टि से बेहद ही इंपॉर्टेंट है। दोस्तों कह रहा है इटली एवं जर्मनी के एकीकरण के विरुद्ध निम्न में से कौन था। तो दोस्तों याद रखना है आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी ऑस्ट्रिया, जो कि इटली एवं जर्मनी के एकीकरण के विरुद्ध में खड़ा था। ठीक है दोस्तों, चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 5 को। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 5 देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बोल रहा है काउंट कावूर को विक्टर इमैनुएल ने किस पद पर नियुक्त किया था। तो आपको याद रखना है प्रधानमंत्री के पद पर नियुक्त किया था, जो कि आपका ठीक आंसर है ऑप्शन नंबर सी। तो चलिए दोस्तों देखते हैं इसी तरह से क्वेश्चन नंबर 6 क्या कर रहा है। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 6 देखिएगा, बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कर रहा है गैरी गैरीबाल्डी पेशे से क्या था। तो आपको याद रखना है दोस्तों एक नाविक था। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी जो कि आपका ठीक आंसर है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 7 को। क्वेश्चन नंबर 7 बोल रहा है मेरे प्यारे साथियों, जर्मन राइन राज का निर्माण किसने किया था। तो आपको याद रखना है विश्वमार्क ने किया था। ठीक है दोस्तों, विश्वमार्क कौन किया था दोस्तों, तो आपको याद रखना है विश्वमार्क, जो कि आपका ऑप्शन नंबर डी ठीक आंसर है। चलिए देखते हैं इसी तरह से क्वेश्चन नंबर 8 क्या कह रहा है दोस्तों। और दोस्तों क्वेश्चन का लेवल अगर ठीक ठाक लग रहा है तो एक बार ज़बरदस्त तरीके से वीडियो को शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों में। चलिए देखते हैं जालवेरिन कैसी संस्था थी। तो आपको याद रखना है व्यापारियों की एक संस्था थी जालवेरिन। ठीक है दोस्तों, चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 9 क्या कह रहा है मेरे प्यारे साथियों। क्वेश्चन नंबर 9 कह रहा है दोस्तों, कि रक्त एवं लौह की नीति का अवलंबन किसने किया था? तो आपको याद रखना है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी बिस्मार्क ने रक्त एवं लौह की नीति का अवलंबन किया था, जो कि ऑप्शन नंबर सी आपका ठीक आंसर है। ठीक है दोस्तों, चलिए क्वेश्चन नंबर 10 की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। और इसी तरह से आपको क्वेश्चन कराने वाले हैं हर एक दिन प्रतिदिन, और आपको एग्जाम में बेहद ही हेल्प होने करने वाली सभी क्वेश्चन है। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 10 देखिएगा, फ्रैंकफर्ट की संधि कब हुई थी? तो आपको याद रखना है 1871 ईस्वी में फ्रैंकफर्ट की संधि हुई थी। ठीक है दोस्तों, चलिए इसी तरह से देखते हैं क्वेश्चन नंबर 11 क्या कर रहा है दोस्तों। कर रहा है ने, नेपल्स की क्रांति कब हुई थी? दोस्तों क्वेश्चन नंबर 11 को फिर, फिर से सुनिएगा, नेपल्स की क्रांति कब हुई थी? तो आपको याद रखना है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी जो कि आपका ठीक आंसर है, 1821 ईस्वी में नेप-, नेपल्स की क्रांति हुई थी। ठीक है दोस्तों, चलिए क्वेश्चन नंबर इसी तरह से 12 को देखते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 12 देखते हैं, बेहद ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बोला है चार्टिस्ट आंदोलन कहाँ हुआ था? दोस्तों चार्टिस्ट आंदोलन कहाँ हुआ था? तो आपको याद रखना है इंग्लैंड में हुआ था। ठीक है दोस्तों, कहाँ पे हुआ था? इंग्लैंड में हुआ था। इसी तरह से आपको क्वेश्चन को याद रखना है। ठीक है दोस्तों, चलिए क्वेश्चन नंबर 13 को देखते हैं मेरे प्यारे साथियों, बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। बोल रहा है यूनान को एक स्वतंत्र राष्ट्र घोषित किया गया था, यानी कह रहा है दोस्तों यूनान को कब एक स्वतंत्र राष्ट्र घोषित किया गया था? तो आपको याद रखना है दोस्तों 1832 ईस्वी में घोषित किया गया था। ठीक है दोस्तों, आपका ऑप्शन नंबर बी जो कि ठीक आंसर है। चलिए क्वेश्चन नंबर हम लोग 14 की तरफ बढ़ते हैं। मेरे प्यारे साथियों देखिएगा क्वेश्चन नंबर 14 क्या कर रहा है। क्वेश्चन नंबर 14 बोल रहा है कार्बोनरी संगठन किस वर्ष हुआ था? तो आपको याद रखना है मेरे प्यारे साथियों 1810 ईस्वी में हुआ था कार्बोनरी। ठीक है दोस्तों, आपका सी नंबर ठीक आंसर है। चलिए अगला देखिएगा दोस्तों। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 15 को देखिएगा, बेहद ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बोल रहा है एंड्रियानोपुल की संधि कब हुई थी? तो दोस्तों आपको याद रखना है दोस्तों 1829 में हुई थी। आपका ऑप्शन नंबर बी जो कि ठीक आंसर है। चलिए देखते हैं इसी तरह से क्वेश्चन नंबर 16 को। मेरे प्यारे साथियों क्वेश्चन कर रहा है एंड्रियानोपुल की संधि किन दो देशों के बीच हुई थी? तो दोस्तों एग्जाम की दृष्टि से बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वीवीआई है, तो आपको याद रखना है तुर्की और रिस सॉरी तुर्की और रूस के बीच एंड्रियानोपुल की संधि हुई थी। ठीक है दोस्तों, option number B sorry option number A जो कि आपका ठीक आंसर है। चलिए मेरे प्यारे साथियों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 17 को। मेरे प्यारे साथियों देखिएगा क्वेश्चन नंबर 17 बोल रहा है सेडान का युद्ध किनके बीच हुआ? दोस्तों सेडान का युद्ध किनके बीच हुआ था? तो आपको याद रखना है फ्रांस और प्रशा के बीच हुआ था। ठीक है दोस्तों, आपका ऑप्शन नंबर सी जो कि ठीक आंसर है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 18 को। मेरे प्यारे साथियों देखिएगा क्वेश्चन नंबर 18 बोल रहा है किस देश का हंगरी पर पूर्ण आधिपत्य था? दोस्तों क्वेश्चन नंबर 18 को फिर से देखिएगा, किस देश का हंगरी पर पूर्ण आधिपत्य था? तो आपको याद रखना है मेरे प्यारे साथियों, आपका ऑप्शन नंबर बी जो कि ठीक आंसर होने वाला है ऑस्ट्रिया। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी जो कि आपका ठीक आंसर है। चलिए मेरे प्यारे साथियों देखेंगे क्वेश्चन नंबर 19 को। मेरे प्यारे साथियों देखिएगा पोलैंड के विद्रोह को किसने कुचल दिया था? दोस्तों क्वेश्चन नंबर 19 बोल रहा है पोलैंड के विद्रोह को किसने कुचल दिया था? तो आपको याद रखना है रूस ने कुचल दिया था। आपका ऑप्शन नंबर ए जो कि ठीक आंसर है। प्यारे साथियों देखिएगा क्वेश्चन नंबर 20 को देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 20 देखिएगा प्यारे साथियों, बोला है सन 1870 में फ्रांस और प्रशा के बीच युद्ध कहाँ हुआ था? दोस्तों क्वेश्चन नंबर 20 बोल रहा है कि सन 1870 में फ्रांस और प्रशा के बीच युद्ध हुआ, वो कहाँ पे हुआ था? तो आपको याद रखना है प्यारे साथियों, आपको याद रखना है, आपको याद रखना है सेडान में हुआ था। ठीक है दोस्तों, आपका ऑप्शन नंबर ए जो कि ठीक आंसर है। मेरे प्यारे साथियों आप सभी के लिए क्वेश्चन है जो कि आप कमेंट में बताइएगा इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? यूरोप वासियों के लिए किस देश का साहित्य एवं ज्ञान विज्ञान प्रेरणा स्रोत था? तो इसका आंसर आप सभी कमेंट में बताइए। मिलते हैं इसी तरह के वीडियो के साथ नेक्स्ट डे, तब तक के लिए मेरे दोस्त आप सभी मेरे साथ बनने के लिए थैंक यू वेरी मच। जय हिंद, जय Bharat, take care, bye bye.